देखो अपना नेक्स्ट पार्ट जो है वो क्या है कि organic Compound में परसेंटेज एलिमेंट्स का कैसे निकालते हैं, उसके लिए कुछ ExperimentalMethods हैं। पीओएससी पर ही बेस है ये मेथड। organic Compounds में कैसे हम कैलकुलेशन करेंगे परसेंटेज ऑफ एलिमेंट का, सॉल्व भी हम लोग पीओएससी से करने वाले हैं इसको, ठीक है ना। देखो जैसे पहला मेथड है लीबिग्स मेथड। अब Liebig's method basically percentage of carbon और हाइड्रोजन के लिए यूज किया जाता है। Liebig's method percentage of carbon and hydrogen के लिए। तो अब इस मेथड में हम क्या करते हैं कि organic Compound को हीट करते हैं CuO के साथ, तो जितना कार्बन इसके अंदर है वो CO2 के फॉर्म में मिलता है, जितना हाइड्रोजन है वो H2O के फॉर्म में। और CO2 hydro और H2O को हम मेजर कर लेते हैं, जिनका मासेस W1 and W2 ग्राम है, और इसकी मदद से परसेंटेज निकालते हैं। जैसे देखो organic Compound के अंदर से सारा कार्बन तो इधर आया, सारा हाइड्रोजन इधर आया, तो अगर हम पीओएससी लगाते हैं कार्बन पे तो हम बोल सकते हैं जितना कार्बन का मास CO2 के अंदर है उतना ही मास organic Compound के अंदर होना चाहिए। तो CO2 के अंदर देखो कितना मोल है CO2 का, W1 upon forty four, इतना मोल है CO2 का, और एक मोल CO2 के अंदर एक मोल कार्बन, तो इंटू वन इतने ही मोल कार्बन के हो गए, और इतने मोल कार्बन के हो गए तो मास कितना हो गया, मोल इंटू मोलर मास, तो इंटू ट्वेल्व। तो देखो ये मास कार्बन का CO2 के अंदर है, तो यही मास कार्बन का organic Compound के अंदर होना चाहिए। अब organic Compound के अंदर अगर कार्बन का इतना मास है तो कार्बन का मास अपॉन टोटल कंपाउंड का मास इंटू हंड्रेड, ये हमको क्या दे देगा, परसेंटेज ऑफ कार्बन देगा कि नहीं। इसी तरह हाइड्रोजन का परसेंटेज निकालना है तो हमें पता है कि सारा हाइड्रोजन H2O के अंदर आया है कंपाउंड से, तो H2O के अंदर जितना H2O के अंदर जितना मास होगा हाइड्रोजन का वो organic Compound के अंदर भी उतना ही होना चाहिए था। तो देखो H2O का मास कितना है, W2 ग्राम, मोल कितने होंगे, W2 by eighteen होंगे कि नहीं। और H2O के इतने मोल हैं तो H के कितने मोल होंगे, इंटू टू, ये H के मोल होंगे, और H के मोल इतने हो गए तो मास कितना होगा, इंटू वन। तो ये H का मास है H2O के अंदर, इसका मतलब यही मास organic Compound के अंदर है कि नहीं। डिवाइडेड बाई, जब organic Compound के अंदर H का मास आ गया, डिवाइडेड बाई organic Compound का मास और इंटू हंड्रेड, तो ये हमें क्या दे देगा, परसेंटेज ऑफ हाइड्रोजन। देखो इस तरीके से निकाला। तो बस ये पीओएससी ही यूज हो रहा है घूम फिर के, जिससे हम कैलकुलेशन कर रहे हैं। तो percentage of carbon, percentage of hydrogen इस तरीके से हम लीबिग्स मेथड के थ्रू निकाल सकते हैं।
दूसरा ड्यूमास मेथड है, ये मेथड पूछे जाएंगे तो भाई सेपरेट क्वेश्चन ही होगा इस पे, ये मिक्स नहीं हो रहा। दूसरा ड्यूमास मेथड, तो ड्यूमास मेथड जो है वो नाइट्रोजन के डिटर्मिनेशन के लिए यूज किया जाता है। तो हम बेसिकली करते क्या है कि organic Compound को जब हीट करते हैं तो जितना भी नाइट्रोजन है वो सारा N2 की फॉर्म में मिलता है हमें। जितना भी नाइट्रोजन है वो रिएक्ट नहीं करता, N2 की फॉर्म में मिलता है। और इस N2 को हम मेजर कर लेते हैं, कितना प्रेशर है, कितना वॉल्यूम है, कितना टेम्परेचर है। तो जब ये N2 का प्रेशर वॉल्यूम टेम्परेचर आ गया तो N2 के हम मोल निकाल सकते हैं यहाँ से। कैसे? PV अपॉन RT। अब N2 के जब मोल आ गए तो जितने मोल N2 के हैं उसका डबल मोल N के होंगे कि नहीं? तो N के नंबर ऑफ मोल्स कितने होंगे? N के मोल होंगे इसका ट्वाइस। अब N के अगर इतने मोल हैं तो मास कितना होगा N का? मोल इंटू मोलर मास, इतना N का मास होगा। अब ये N सारा organic Compound से ही तो आया है, तो ये N का मास organic Compound के अंदर है। तो N का मास अगर ये organic Compound के अंदर है तो N का मास organic Compound के अंदर अपॉन टोटल मास इंटू हंड्रेड, ये हमें क्या दे देगा? ये हमें दे देगा परसेंटेज ऑफ नाइट्रोजन। समझ गया? सीधे सीधे बेसिक से। अच्छा, क्वेश्चन में तुम्हें दिया होगा कि क्या कर रहे हैं और नाइट्रोजन को कैसे मेजर कर रहे हैं, तो वहां कोई समस्या ही नहीं किसी की। क्लियर है पॉइंट? देखो समराइज कर रहे हैं, एक बार घर पे पढ़ लेना, क्योंकि इन मेथड से क्या क्वेश्चन थोड़ा स्पेसिफिक हो सकता है। नाउ जेल्डाल मेथड, ये तो बड़ा सुना होगा, नाम भी काफी खतरनाक है, विलेन का नाम लग रहा है। अच्छा, जेल्डाल मेथड, जेल्डाल मेथड अगर देखें तो ये भी बेसिकली नाइट्रोजन के डिटर्मिनेशन के लिए यूज किया जाता है जेल्डाल मेथड। अब इसमें हो क्या रहा है प्रोसेस की जो organic Compound है उसमें हम एच टू एस ओ फोर डालते हैं एक्सेस में और हीट करते हैं, तो सारा का सारा नाइट्रोजन अमोनियम सल्फेट की फॉर्म में मिल जाता है हमें। अब ये अमोनियम सल्फेट को जब हम ट्रीट करते हैं NaOH के साथ, तो NaOH के साथ ट्रीट करेंगे तो अमोनियम सल्फेट से ये अमोनिया रिलीज कर देगा, और अमोनिया रिलीज कर देगा तो इस अमोनिया को हम क्या करते हैं, एच टू एस ओ फोर में एब्जॉर्ब कर लेते हैं। और ये जब एब्जॉर्ब हो गई एच टू एस ओ फोर में रिएक्ट कर गई, तो फिर हम इसमें एक्सेस में बेस मिलाते हैं। हम एच टू एस ओ फोर के साथ जब ये एब्जॉर्ब हो गई तो हम इसको बेस के साथ टाइट्रेट करते हैं, और उस टाइट्रेशन से हम पता लगा लेते हैं कि कितना अमोनिया है, कितनी अमोनिया की कंसंट्रेशन है। और अमोनिया की एक बार कंसंट्रेशन मिल गई तो मोल निकाल के परसेंटेज निकाल सकते हैं नाइट्रोजन का, क्योंकि सारा नाइट्रोजन फाइनली पहुंच तो अमोनिया के अंदर ही रहा है।
ठीक है ना। तो बेसिकली देखो इसमें हो क्या रहा है मेथड में कि अमोनिया को H two S O four के साथ जब ये ट्रीट किया लास्ट में, तो H two S O four excess में प्रेजेंट है, तो कुछ H two S O four तो अमोनिया से रिएक्ट करके अमोनियम सल्फेट बनाएगा और कुछ पड़ा रहेगा। फिर हम इसको NaOH के साथ टाइट्रेट कर लेंगे H two S O four को। तो NaOH के साथ जब टाइट्रेट करेंगे तो कितना NaOH लग गया है H two S O four के टाइट्रेशन में वो हमें पता होगा, और टोटल H two S O four कितना लिया था वो भी हमें पता है। हमें क्या पता है, टोटल H two S O four कितना लिया था वो पता है, और कितना NaOH use हुआ है बचे हुए H two S O four के साथ वो भी पता है। तो हम यहां से ये पता लगा सकते हैं कि कितना H two S O four, कितना H two S O four ammonia के साथ रिएक्ट किया है, जिससे अमोनिया का पता चलेगा, नाइट्रोजन का पता चलेगा। तो बेसिकली इसमें हमें क्या दिया जाता है, मैं लिख देता हूं यहाँ पे। फाइनल हमें दिखेगा कि मोल ऑफ एन एच थ्री कितने होंगे। भाई देखो जितने मोल अमोनिया के होंगे उसका आधा मोल हमें H two S O four का चाहिए। चलो मोलरिटी के टर्म्स में ही देख लेते हैं, आधा मोल H two S O four का चाहिए। तो अब H two S O four की मोलरिटी है मान लो एम वन, और वॉल्यूम यहाँ पे इसका डाला है वी वन, और NaOH इसके टाइट्रेशन में जो लगा है बचे हुए H two S O four के साथ वो एम टू लगा है और वॉल्यूम इसका वी टू है। ठीक है, तो <clears throat> अगर तुम देखो तो दो मोल NaOH के रिएक्शन में यूज होंगे कि with H two S O four, या लॉ ऑफ इक्विवेलेंस लगा दें, लगा दें लॉ ऑफ इक्विवेलेंस डायरेक्ट। तो देखो जितने इक्विवेलेंट अमोनिया के होंगे वो किसके बराबर होंगे, equivalent of H two S O four minus N A O H. तो अमोनिया का एन फैक्टर कितना है वन, तो अमोनिया के मोल हमने एन एन एच थ्री मान लिए इंटू वन, ये अमोनिया के इक्विवेलेंट हो गए। H two S O four के इक्विवेलेंट कितने हुए, M one into V one into two minus N A O H के equivalent M two into V two into one. ठीक है भाई, इक्विवेलेंट तो पता ही है, अब तो लास्ट स्टेज आ गई तुम लोगों की एग्जाम वाली। तो मोल ऑफ अमोनिया हमारे पास है, अब मोल ऑफ अमोनिया जितने होंगे उतने ही मोल ऑफ नाइट्रोजन भी तो होंगे। तो यहां से नाइट्रोजन के मोल पता चल गए, तो मास निकाल के परसेंटेज निकाल सकते। तो बस क्वेश्चन में तुम्हें जेल्डाल मेथड जब दिया होगा तो फाइनल डेटा यहाँ का देते हैं वो कि अमोनिया जो रिलीज हुई उसमें हमने एक्सेस में एम वन मोलरिटी का वी वन वॉल्यूम वाला H two S O four add किया, और बचे हुए एसिड को टाइट्रेट करने के लिए हमें एम टू मोलरिटी का NaOH जिसका वॉल्यूम वी टू है वो लग गया।
तो यहाँ से बताओ कंपाउंड में कितना परसेंटेज ऑफ नाइट्रोजन था। ठीक है, कोई कंफ्यूजन किसी का इसमें? और ये थोड़ा सा पूछा जाता जाता है, मतलब नाम काफी है इसका, पूछा जाता जाता है। तो वैसे तो जेईई मेन में ज्यादा पूछा जाता था, वो तो निकल गया। अब JEE advance में हो सकता है आ जाए, ये सेपरेट मेथड है, हो सकता है इनसे क्वेश्चन मिल जाए, बाकी के तो मिक्स होते हुए मिलेंगे जैसे बात हुई थी। अच्छा, जेल्डाल मेथड के बाद अगर सल्फर डिटरमाइन करना है तो देखो इसी तरह का मेथड है सल्फर के लिए। सल्फर डिटरमाइन करने में हम क्या करेंगे, organic compound को ट्रीट करेंगे H N, H two, H N O three के साथ, ठीक है ना। organic compound को हम ट्रीट करेंगे एच एन ओ थ्री के साथ और ट्रीट करेंगे, और फाइनली इसमें एक्सेस में हम बेरियम क्लोराइड मिलाते हैं और एच टू एस ओ फोर मिलाते हैं, और बेरियम क्लोराइड और एच टू एस ओ फोर मिलाते हैं तो जो सल्फर है वो तो यहाँ से, एक बार रिपीट कर रहा हूँ, organic compound को हम एच एन ओ थ्री के साथ ट्रीट कर रहे हैं तो इसके अंदर का सल्फर ऑक्सीडाइज होके एच टू एस ओ फोर के फॉर्म में आ जाता है, ठीक है ना। और यहाँ पे हम एक्सेस में बेरियम क्लोराइड मिला देते हैं, तो बेरियम क्लोराइड जब मिलाते हैं तो ये क्या बनाता है, सल्फर सल्फेट के साथ प्रेसिपिटेट बनाता है बी एस ओ फोर का। प्रेसिपिटेट को फिल्टर करके मेजर कर लेते हैं तो इसका मास हमें पता चल जाता है कितना है, और उसकी मदद से हम कंपाउंड के अंदर पता लगा लेते हैं कि कितना परसेंटेज है सल्फर का। जैसे मान लो यहाँ लिखा है कि W one gram barium sulphate है, तो डब्ल्यू वन डिवाइडेड बाई इसका मोलर मास, ये क्या हो जाएगा, ये बेरियम सल्फेट के मोल हो जाएंगे, और एक मोल बेरियम सल्फेट के अंदर सल्फर भी तो एक ही मोल है, तो ये सल्फर के भी मोल हो गए, और सल्फर के मोल इतने हैं तो इंटू मोलर मास, ये सल्फर का मास आ गया। अब ये सल्फर का मास जो बेरियम सल्फेट के अंदर है उतना ही तो organic compound के अंदर होना चाहिए, बिकॉज सारा सल्फर तो वहीं से आ रहा है। तो डिवाइडेड बाय organic compound का मास जो डब्ल्यू दिया है इंटू हंड्रेड, इस तरीके से परसेंटेज सल्फर मिल जाएगा। सारे मेथड सिमिलर टाइप के ही हैं, बस तुम्हें देखना है कि एलिमेंट कहाँ से कहाँ जा रहा है, वो क्वेश्चन की लैंग्वेज से तुम्हें पता चल जाएगा। ऐसे ही अगला है भाई फास्फोरस डिटर्मिनेशन का मेथड। तो फास्फोरस में भी अगर देखें तो organic compound को एच एन ओ थ्री के साथ ट्रीट करते हैं।
I didn't get that. Could you try again? I didn't get that. Could you try again?
अरे भाई ये कहाँ से बीच में टपक गया, चलो ठीक है। फास्फोरस वाले मेथड में ध्यान से देखना, organic Compound को जब HNO3 के साथ ट्रीट करते हैं तो सारा जो फास्फोरस है इसके अंदर वो ऑक्सीडाइज होके H3PO4 की फॉर्म में आ जाता है। अब H3PO4 की फॉर्म में जब आ गया तो इसको हम ट्रीट करते हैं ammonia plus magnesia mixture of ammonium molybdate, ammonium chloride और MgCl2, ठीक है ना। तो ये बेसिकली क्या होता है कि सारा का सारा जो फास्फोरस है वो इसमें कन्वर्ट हो जाता है MgNH4PO4, और इसको हीट करते हैं स्ट्रांगली तो Mg2P2O7 की फॉर्म में सारा फास्फोरस आ जाता है, मैग्नीशियम पायरोफॉस्फेट। अब कुल मिला के अगर देखो तो सारा का सारा phosphorus during the process reactant से प्रोडक्ट के अंदर ही तो आ रहा है, तो इन दोनों के बीच फास्फोरस क्या है, कंजर्व है। तो फास्फोरस पर अगर पीओएसी लगाओगे तो वैसे ही तुम्हें मिल जाएगा। जैसे मान लो इसका वेट है W1 ग्राम, तो W1 divided by molecular mass इसका, ये तो हो गया इसका मोल, और एक मोल के अंदर दो फास्फोरस है तो इंटू टू किया ये, तो ये फास्फोरस के मोल आ गए, और इंटू थर्टी वन किया था फास्फोरस का मास आ गया, तो फास्फोरस का मास डिवाइडेड बाई कंपाउंड का मास organic Compound का इंटू हंड्रेड, ये परसेंटेज आ गया। सारे मेथड्स में देखो तो कॉमन ही चल रहा है ना प्रोसीजर। हाँ मेथड अलग अलग है उस एलिमेंट को निकालने का बाहर, बट कैलकुलेशन सिमिलर है। केरियस मेथड ऐसे ही देख लो, केरियस मेथड बेसिकली हेलोजन्स के लिए यूज किया जाता है, फ्लोरीन को हम नहीं कैलकुलेट कर पाते हैं इसमें, ये केवल क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन के लिए यूज होता है केरियस मेथड। केरियस मेथड जेईई मेन में वैसे कई बार आ चुका है। हाँ, तो इसमें क्या organic Compound को HNO3 के साथ ट्रीट करते हैं, ठीक है ना, और HNO3 के साथ ट्रीट करते हैं तो बेसिकली <clears throat> और साथ में सिल्वर नाइट्रेट एक्सेस में लेते हैं, तो इसके अंदर का जो हेलोजन है वो प्रेसिपिटेट हो जाता है AgX की फॉर्म में, और प्रेसिपिटेट को फिल्टर करके हम मेजर करते हैं तो उसी तरीके से परसेंटेज निकल आता है। तो organic Compound को हम HNO3 और सिल्वर नाइट्रेट के साथ एक्सेस में इनको लेके ट्रीट करते हैं तो सारा जो हेलोजन है वो AgX की फॉर्म में हमें प्रेसिपिटेट हेलोजन का मिल जाता है, जिसको हम मेजर कर लेते हैं, ठीक है ना। तो निकाल सकते हो इस तरीके से, कहीं कोई दिक्कत। तो देखो ये चार पांच मेथड हैं, लीबिग्स मेथड कार्बन हाइड्रोजन के लिए, ड्यूमास और जेल्डाल मेथड नाइट्रोजन के लिए, अलग अलग तरीके से मेजर करते हैं नाइट्रोजन दोनों। फिर सल्फर का मेथड, फास्फोरस और केरियस मेथड। केरियस मेथड में फ्लोरीन को हम निकाल सकते हैं क्या? नहीं, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन का परसेंटेज ही निकाल सकते हैं, ठीक है।
तो अब तुम्हें मेथड बार बार पढ़ने की जरूरत नहीं, क्वेश्चन में मेथड की लैंग्वेज दी होगी, अपना सेट करके कहाँ से एलिमेंट कहाँ जा रहा है, कैलकुलेशन हो जाएगी। ठीक है भाई, ओके।